तो दोस्तों आईए जानते हैं सोने और चांदी के बरतन में खाने से मिलेंगे पांच बेशकीमती लाब। और इससे हमें कौन से फायदे मिलते हैं। के लिए चांदी के बरतन में खाने का सबसे पहला फायदा यह है कि आपके शरीर में ठंडग बनाये रखता है। इससे शरीर का तापमा नियंत्रिद बना रहता है। यही कारण है कि जिन लोगों को गुस्ता अधिक आता है उन्हें चांदी के संपर्क में रहने की सलाह दी जाती है। दूसरा फायदा चांदी हमेशा बैक्तीरिया फ्री और संक्रमन रहित होती है। इसलिए इसके बरतनों का प्रयोग हमें कई तरह की बिमारियों से बचाता है। और शुद्धता प्रदान करता है। चांदी शुद्धता का प्रतीक है। जब भी आप खाने को गरम करते हैं, बरतन संबंधित धातू उस खाने के साथ मिश्रित हो जाती है। और बरतन के साथ मिश्रित होकर आपके शरीर में प्रवेश करती है। जब आप चांदी के बरतन का उपयोग करते हैं तो चांदी के तत्व आपके शरीर में प्रवेश करते हैं जो बेहत फायदे मंद होते हैं चांदी के गिलास में पानी पीने से सर्दी जुकाम की समस्या दूर होती है वही चांदी के बरतनों का प्रयोग पित बढ़ने की समस्या को भी दूर करने में प्रभावी होता है पाँचवा फाइदा चांदी के बरतन में भोजन करने से दिमाग के लिए फाइदे मंद होता है ये दिमाग को शांत रखकर या दाश को बढ़ाने में मदद करता है और आखों की समस्या से भी निजात दिलाता है तो दोस्तों ये थे पांच फाइदे चांदी के बर्तन में खाना खाने के अगर आपके घर में भी चांदी के बरतन है तो तुरंत उन्हें अपनी अलमारी से बाहर निकाल लीजे और उनका इस्तमाल कीजे जिससे के आपको भी ये फायदेज जरूर मिल पाएंगे दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिख कर बताएं अगर आप हमारे वीडियो से संबंधित कोई राय या सुझाव देना चाहते हैं या आपका कोई सवाल है तो हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखे और हम से फूट सकते हैं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल हेल्थ और फिटनेस मंत्रा में और बेल आइकन को दबाएं लेटिस्ट हेल्थ और फिटनेस से जुड़े वीडियो सबसे पहले देखने के लिए